इस देश की जो दुनिया में एक छवी रही है अनिकता में एकता जिसका लोहा आज से नहीं सदियों से दुनिया ने माना वो अनिकता में एकता में भी दरारे पड़ने लगी है तो कहीं न कहीं कुछ न कुछ उसको दुरूस्त करने का उसको रिपेर करने का काम तो करेगा ही करेगा आज अलग-अलग विचारधारा के भी लोग यहां हैं कई चीजों को ध्यान में रखते हुए आज वर्तमान परश्टिती को यहां आम लोगों के सहुलियत के हिसाब से कैसे अस्थापित हो बावा भीमराव अम्बेत करशी यहां के आदिवासी दलीद पिछड़ा अलप्शंख्यक जो सदियों से जिनके साथ सोसन होता रहा है उनको कैसे सरक्षन मिले इस विसे को लेकर के एक पहली बैठक आदरिन नितिस जी ने आज बड़ी मसक्कत के बाद सब लोगों को एक सुत्र में बानने का प्रयास किया है मैं इसके लिए इनको बहुत-बहुत कोटी-कोटी धन्यवाद देता हूँ ये एक कहा जाए कि ये एक पहली जलक है ये जो नही जो एक समो को आप देख रहे हैं इसमें हो सकता है भविस में जैसे दिपांगर जी ने और उमर वाई ने भी का कुछ लोग आपको लगे कि आपके ख़बर में कौन नहीं आए वो आपकी परमुपता होगी तो मैं समझता हूँ हो सकता है कि उससे कहीं आपको ज्यादा इस्चर होके ऐसे भी लोग यहाँ पर रहे हैं यह भी परियास होगा इस शुरुवात तो कहीं न कहीं करना पड़ेगा लेकिन आज जो शुरुवात हुई है निस्चित रूप से यह एक देश के लिए एक मील का पत्थर साबित होगा मेरा यह मानना है और एक इमानदार और एक संकल्पित सोच के साथ आगे बढ़ा है तो हर मंजिल पाए जा सकता है हर लड़ाई जीती जा सकते हैं तो आज जो हमारा देश का एक चेहरा था उस चेहरे को फिर से अस्ठापित करने का और मजबूती परदान करने का एक संकल्प लेकर आगे बढ़ने का एक प्लेटफरम तयार करने का यह पहला कदम है अगले कारिकरम के बारे में हमारे सिन्यर्स हादरने खड़गे जीने और भी लोगों ने बाते कही है और समय समय पर इन सब चीओं की आपके साथ हम बातों को सेर करेंगे धन्यवारी